नमस्कार किसान साथियों, आज के वीडियो में लेके आया हूँ soyabean की खेती की संपूर्ण जानकारी, क्योंकि मानसून ने दस्तक दे दी है, खरीफ का सीजन चालू होने वाला है। तो किसानों के मन में संशय है कि कैसे खेती करें, कौन सा खाद डालें, कौन सा बीज डालें, कितना डालें, तो उसकी सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी, अंत तक बने रहे। किसान साथियों, देखा जाए तो बोवनी का जो समय है, एक्चुअल समय आप देखा जाए तो आप 10 जून से इसकी बुआई स्टार्ट कर सकते हैं soyabean की, जो कि आप 10 जुलाई तक इसकी बुआई कर सकते हैं। मिट्टी की बात की जाए तो soyabean के लिए दोमट मिट्टी सर्वोत्तम मिट्टी है, क्योंकि मध्य प्रदेश में अधिकांश क्षेत्र में यही पाई जाती है। इसके बाद बात की जाए तो खेत की तैयारी कैसे करें, तो अभी जो पिछला सीजन निकला है soyabean का सीजन तो आने वाला है, इससे पहले जो गेहूं चने का सीजन निकला है, इसके बीच में एक गैप निकला था अपना जायद का सीजन का, तो उस समय अच्छी जुताई करना चाहिए। एक जुताई आपने जैसे कर दी है गेहूं के सीजन के बाद, उसके बाद एक जुताई आप कर सकते हो जब आप गोबर की खाद डाल रहे हो। उसके बाद जब मानसून आ जाए तब आप हल्की भुरभुरी मिट्टी करने के लिए एक जुताई कर सकते हो। इसके साथ ही आपका बोने के लिए पूरा खेत तैयार है। इसके बाद बात की जाए तो फसल की खेती में आप कौन सी किस्में उपयोग कर सकते हैं, क्योंकि सबसे मुख्य बात आती है किस्मों की, कौन सी किस्मों का चयन करें। हाल फिलहाल में मध्य प्रदेश के लिए देखा जाए तो RBS की 1135 वैरायटी काफ़ी अच्छी वैरायटी है, जो कि अभी वर्तमान में लग रही है। इसके बाद देखिए RBS 18 है, RBS 24 है, GSB 69 है। तो आप इन वैरायटियों का चयन कर सकते हैं, जो कि किस्में ही है जो कि आप अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। इसके बाद देखी जाए तो बीज दर की बात, किसान बहुत ज़्यादा बीज बुआई करता है, काफ़ी महंगे महंगे बीज खरीदता है। उसके बाद बुआई में भी बीज दर की मात्रा काफ़ी ज़्यादा रखता है, लेकिन बीज दर वास्तविक देखा जाए तो 40 किलो प्रति एकड़ पर्याप्त बीज है। अगर 95-60 की आप बुआई कर रहे हो तो आप 50 किलो प्रति एकड़ तक बीज रख सकते हो। इसके बाद किसान साथी बात करते हैं अपन बीज उपचार की, तो बीज उपचार के लिए एक सिंगल टेक्निकल का यूज करते हैं किसान, जो कि पाउडर करते थे पहले, आजकल थोड़े टेक्निकल आ गए हैं, लिक्विड वाला कर रहे हैं। तो आपको इसमें देखा जाए तो फंगिसाइड, इंसेक्टिसाइड और राइजोबियम, इन तीनों टेक्नोलॉजी का उपयोग करना चाहिए, जिससे कि अपना अंकुरन सही हो, उससे फसल में बीमारी आने की संभावना कम रहती है। इसके बाद बात की जाए तो खाद की, तो कितना खाद डालें। मेन चीज़ है soyabean की फसल में यूरिया का इस्तेमाल ना करें। वजह यह है कि soyabean की फसल की जड़ों में गांठें पाई जाती है, जो कि राइजोबियम है, जो कि नाइट्रोजन को वायुमंडल से प्राप्त कर लेती है, तो यूरिया डालने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा आप यूरिया की जगह आप 12-32-16 का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक हेक्टेयर में आप 1 क्विंटल 60 किलो खाद डाल सकते हैं। इसके बाद जो मुख्य समस्या आती है soyabean की फसल में, वो देखी जाए तो खरपतवार।
क्योंकि खरपतवार इतनी मात्रा में उग जाता है उसका कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता है, उससे कि अपने को उत्पादन में कमी देखने को मिलती है। तो आप खरपतवार को दो तरीके से रोक सकते हो। पहली चीज़ है कि जब आप बुआई कर रहे हो उस समय आप खरपतवार नाशी का उपयोग कर सकते हो, और एक खरपतवार आप जब पौधा बड़ा हो जाए तब खरपतवार उगता है 15-20 दिन के अंदर, तब उपयोग कर सकते हो। तो बुआई से पहले आप कौन सा खरपतवार नाशी का उपयोग कर सकते हो, तो देखा जाए तो आप पेंडामेथिलिन का यूज़ कर सकते हो जो कि 30% में आता है। इसकी एक बात खासियत यह है कि ये आप बुआई से पहले भी कर सकते हो, जैसा भी आप ट्रैक्टर चलाते हो कल्टीवेटर भूरभूरी ज़मीन करने के लिए, तब भी आपका इसका इस्तेमाल कर सकते हो। इसके बाद बुआई के 36 घंटे के अंदर, 36 घंटे के अंदर आप 36 से 48 घंटे के अंदर आप बेलर 32 का उपयोग कर सकते हो, जिसमें कि पेंडामेथिलिन प्लस इमेजाथाइपर आता है, जो कि आपके फसल को 30 से लेके 45 दिन तक खरपतवार को रोकने में सहायक होता है। इन खाद में देखा जाए तो कभी क्या फसल की ग्रोथ नहीं हो पाती है, तो उस समय आप यूरिया का 20 से 25 किलोग्राम आप छिड़काव कर सकते हो, जिससे कि अपनी फसल की ग्रोथ हो जाए। इसके बाद बात की जाए तो मुख्य समस्या है इसमें कीट देखा जाए, इल्ली देखा जाए और रस चूसक कीट, ये तीनों काफ़ी ज़्यादा मात्रा में soyabean की फसल को नुकसान करते हैं। तो आज मैं आपको अच्छे soyabean के लिए पूरे डोज बताऊंगा कि आप कौन कौन सी दवाइयों का इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि आसानी से मार्केट में मिल जाती है। तो किसान साथियों, पहला डोज की बात की जाए तो पहला डोज आप इस्तेमाल कर सकते हो 25 से लेकर 30 दिन तक। 25 से लेकर 30 दिन पर आप पहला छिड़काव कर सकते हो। इसमें देखा जाए तो आप प्रोपेनोफास साइपरमेथ्रिन का इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि इस समय आपको सस्ती दवाइयाँ ही उपयोग करनी है, ज़्यादा महंगी दवाइयों का इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है। पहले स्प्रे में आप हल्की दवाइयों से भी आप बच सकते हो। तो देखा जाए तो प्रोपेनोफास और साइपरमेथ्रिन का आप उपयोग कर सकते हो। इसमें आप क्लोरीपायरीफास का इस्तेमाल भी कर सकते हो, इसके साथ लेमडा प्लस थायोमेथोक्सम का कॉम्बिनेशन भी आप उपयोग कर सकते हो। इसमें आप क्लोरीपायरीफास का इस्तेमाल भी कर सकते हो, इसके साथ लेमडा प्लस थायोमेथोक्सम का कॉम्बिनेशन भी आप उपयोग कर सकते हो। इस डोज में आपको इस्तेमाल करना है, इसमें आपको इस्तेमाल करना है टॉनिक, जो कि एक अच्छा टॉनिक आप इस्तेमाल करोगे आपको अच्छी ग्रोथ देखने को मिलेगी, क्योंकि इससे पहले अपन खरपतवार नाशी का उपयोग कर चुके होते हैं, जिससे कि फसल में खिंचाव देखने को मिलता है। तो वो उठाव लाने के लिए आप एक टॉनिक का इस्तेमाल कर। टॉनिक में देखा जाए तो आप एम्बिशन उपयोग कर सकते हो, इस अभियान कर सकते हो, फेंटेक प्लस और भी अच्छे जो जिसमें फ्लोइक एसिड पाया जाता है वो आप इस्तेमाल कर सकते हो। इसके बाद दूसरा डोज की बात की जाए तो दूसरा डोज अपने को डालना है 45 से 50 दिन के अंदर। इसमें आपको जैसे कि मैंने बताया थी, आप इसमें दूसरे वाले में आप इमामेक्टिन का उपयोग कर सकते हो, जिसे किसान सेव के नाम से जानते हैं। सेव को डाल सकते हो आप, क्योंकि काफ़ी सस्ता होता है, एक महंगी दवाई नहीं होती। इसके साथ आप डाल सकते हो एमामेक्टिन और क्लोरीपायरीफॉस का कॉम्बिनेशन आता है, उसका उपयोग भी आप कर सकते हो, जिससे कि कीटों से लड़ने में सहायता मिलती है। इसके बाद आप एक और दवाई या देखी जाए तो डेल्टा मेथिन का उपयोग भी कर सकते हो। इसमें भी अगर फसल की ग्रोथ दिखाई नहीं दे रही तो उस समय आप एक अच्छा टॉनिक का इस्तेमाल कर सकते हो। दूसरे वाले डोज में अपने को ये ध्यान रखना है कि अगर फसल की ज़्यादा ही वृद्धि हो रही है, अनावश्यक वृद्धि हो रही है, तो उसको रोकने के लिए भी आप टेक्निकल आप यूज में ला सकते हो। तो आपने लिवोसिन नाम सुना होगा, पीजीआर का आप यूज़ कर सकते हो, जिससे कि फसल की ऊपरी ग्रोथ रुक जाए और आपस की जो शाखा है वो निकल आए, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा फलन हो सके। इसके बाद बात की जाए तो थर्ड डोज, तीसरा डोज काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस समय फसल में फलियाँ, फूल से फलियाँ आने लगती है, तो इस समय रोग कीट बढ़ने की संभावना ज़्यादा होती है। इस समय किसान अच्छी दवाइयों का इस्तेमाल करें, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा अपन उत्पादन ले सकते हैं। अगर दवाइयों में आप कीटनाशक की बात करें, इल्लियों के लिए बात करें, तो सबसे आपने किसानों ने सुना होगा कोराजन का नाम सुना होगा। कोराजन डाल सकते हो, एम्पले को डाल सकते हो, फेम डाल सकते हो, इसके बाद एक्सपोनस भी डाल सकते हो। ये काफ़ी अच्छी दवाइयाँ, ये दवाइयाँ डालने से आपसे फसल में इल्लियों नष्ट हो जाती है। इसके साथ ही आपको एक और चीज़ ध्यान में रखनी है, 60 से 65 दिन में जब ये आप ये स्प्रे डालते हो, इस समय आपको डालना है इसके साथ फंगिसाइड का। फंगिसाइड का आप मिक्सअप कर लीजिए, इन दवाइयों के साथ आप आराम से छिड़काव कर सकते हो। फंगिसाइड आपका इस समय स्प्रे करने से फंगस नहीं लगती है, जिसके लीफ स्पॉट देखा जाए और भी देखा जाए काफ़ी तरह की फफूंदनाशक बीमारियां होती है, वो रुक जाती है। उससे क्या होता है कि पौधे में ग्रीननेस बनी रहती है और ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन होता है। तो इसमें आपने प्रयागसर का नाम सुना होगा, अधिकतर किसान इसको जानते हैं। इसके बाद इम्पैक्ट एक्स्ट्रा हुआ, और भी बहुत सारे फंगिसाइड है जो आप इसमें दवाई में मिलाकर स्प्रे कर सकते हो। और अंत में किसान साथियों को मैं बोलना चाहूँगा कि कभी फसल में चमक होनी चाहिए, क्योंकि चमक होने पर अपनी फसल का अच्छा दाम मिलता है मार्केट में। तो इसके लिए आप बोरान का छिड़काव भी कर सकते हो। बात की जाए तो किसान जिस चीज़ से ज़्यादा ग्रसित है उसको रोकने के लिए आप क्या इंतजाम कर सकते हो, तो सबसे ज़्यादा ग्रसित जिससे किसान है वो है पीला मोज़ेक रोग, क्योंकि ये अधिकतर किसान JS 9560 की बुआई करते हैं, उसमें पीला मोज़ेक रोग रेसिस्टेंट हो गया है। तो उससे बचने के लिए आप क्या क्या उपाय कर सकते हो, तो इसके लिए आपको 15 से 20 दिन में जब आप खरपतवार नाशी का उपयोग कर रहे हो, आप पीला मोज़ेक से बचने के लिए डाइफेंथुरान बाइफेंथुरान का उपयोग कर सकते हो, क्योंकि उस समय अगर उपयोग कर रहे हैं तो उस समय आपको देखने को मिलता है सफ़ेद मच्छर, क्योंकि सफ़ेद मच्छर पीला मोज़ेक का वाहक होता है। अगर आपने उस समय पर सफ़ेद मच्छर को कंट्रोल कर लिया तो आपको पीला मोज़ेक देखने को नहीं मिलेगा। तो आप पीला मोज़ेक से बचने के लिए जब खरपतवार नाशी डाल रहे हो तो उस समय आप इसका उपयोग कर सकते हो।
उत्पादन की बात की जाए तो आप 1 एकड़ से 10 से लेकर 12 क्विंटल तक उत्पादन ले सकते हो। और किसान साथियों, soyabean की फसल में अंकुरन जरूर चेक करें, ताकि बीज अंकुरन आप चेक करेंगे तो आपको फसल काफ़ी अच्छी रहेगी। बीज अच्छा लगाओगे तो अच्छा उत्पादन देखने को मिलेगा। और घेरी बुआई soyabean की फसल में नहीं करनी है। घेरी बुआई करने से फसल पूरी ढंग से उग नहीं पाएगी पूरा बीज, और किसानों को हानि पहुंचेगी। और किसान साथियों, आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा किसानों तक पहुंचाए, ताकि अच्छी जानकारी किसानों तक पहुंच जाए और soyabean की सफल उन्नत खेती वो कर सके। धन्यवाद।